दोकलाम में ड्रेगन की नई चाल के बाद से ही मोदी सरकार एक बार फिर घिर गई है विवादी शेत्र में चीनी घुसपैट को लेकर अब कॉंग्रिस ने मोदी सरकार पर कई सवाल दा गए है कॉंग्रिस ने पूछा है कि सेटेलाइट की जो तस्वीरें सामने आई है उसकी जानकारी सरकार को है क्या पिया मोदी इस बात को स्विकार करेंगे कि डोकलाम पर नया खत्रा मंड़ा रहा है डोकलाम में सरकार के दावो पर सवालिया निशान लगाते हुए कॉंग्रिस प्रवक्ता रंदीप सुर्जेवाला ने पूछा कि क्या हमारे देश के सरकार और रक्षा मंत्राले को जानकारी है कि चीन ने डोकलाम पर कबसा कर लिया है चीन ने डोकलाम में जुस्थिती बनाई है वो क्या विदेश मंत्राले के भारत चीन समझोते के मताबिक है कॉंग्रिस प्रवक्ता ने पूछा कि डोकलाम में ट्राय जंक्शन का मसला भविश्य में कैसे हल होगा मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक चीन ने अरुणाचर प्रदेश में 1.3 किलोमीटर अंदर तक रोड बनवाया है क्या वह सही है क्या नरेंदर मोदी इस विकार करेंगे कि नया खत्रा डोकलाम मसले पर खड़ा हो गया है उन्होंने कहा कि विदेश मतरी सुष्मा सुराच ने कहा था कि मसले को बादचीच से हल किया जाएगा ऐसे में डोकलाम में मौझूदा स्थिती क्या उलंगन नहीं साथी कॉंग्रिस ने प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी से पूछा कि आपने घुसपैट रोकने के लिए जो दावा किया था उसका क्या हुआ क्या आप देश को गुमराह कर रहे है आपको बता दे कि सेटेलाइट की कुछ तस्वीरे सामने आई है जिसमें डोकलाम शेत्र में चीन का दुस्ता हस साफ नजर आ रहा है खबर है कि चीन ने उत्तरी डोकलाम में साथ हली पैट बना लिये है साथी कंक्रीट बनाने और हतियार रखने की भी खबर है डिवी लाइफ की रिपोर्ट